अस्सलाम वालेकुम student, mathematics 4024, welcome to Maths Guru. Student, one more question on vectors. Uh, this question again has two parts. जल्दी से क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिस्कस कर लेते हैं। Uh, the question says OA vector is equals to A, OB vector is equals to B and AC vector is equals to K times B. ठीक है। अच्छा, अब ये देखो K times B है, इसका मतलब है B कौन सा वेक्टर है, B है OB, तो AC इसका K times है, इसका मल्टीपल है, तो इसका मतलब ये समझ लेना कि OB और O, AC जो है ना ये दोनों parallel vectors हैं। ठीक है, तो इससे भी थोड़ी सी निशानी आपको मिल जाती है कि भाई, अ, AC जो है उसने हमें दिया है K times B, तो B क्या चीज़ है, B की जगह पे मैं OB लिख सकता हूँ ना, क्योंकि OB vector B के बराबर है। तो K times OB का मतलब यह हुआ कि भाई AC और OB जो है ना they both are parallel vectors. तो ये चीज़ इधर से, अ, जो है वो क्लियर इंडिकेशन हो रही है। If you want to mark an arrow तो बिल्कुल यहाँ एरो मार्क कर सकते हो, और AC की जगह पे KB है तो आपने यहाँ जो है ना, अ, वो इस तरह KB लिख दिया। तो ये क्वेश्चन पढ़ के कुछ चीज़ें मुझे मिल गई, सही है। अच्छा, और क्या दे रहा है वो मुझे, वो मुझे दे रहा है कि x is a point on OC such that OX is equals to m times OC। ठीक है, अब वो कह रहा है कि भाई OX, OX जो है ना, अ, वो m times OC है, मतलब x जो पॉइंट है that is on OC। ठीक है, OC पे एक पॉइंट लिया उसने x, और उसने मुझे ratio की फॉर्म में कुछ दिया तो है लेकिन m दिया है, तो अब m मुझे नहीं पता, अगर m कोई नंबर होता तो मैं उसको ratio की फॉर्म में लिख के इंडिविजुअल वो रेशियोज निकाल के जो है वो OC निकाल के कुछ कर सकता था, लेकिन अब चूंकि उसने यहाँ m दे दिया है तो अब मैं वो वाला काम जो है ना वो नहीं करूँगा, अब मुझे कोई दूसरा मेथड सोचना पड़ेगा। आगे वो मुझसे कह रहा है कि write O X in terms of M K A and B। अब मुझे ओ एक्स लिखना है, तो ओ एक्स लिखने के लिए मेरे पास जो है, आ, वो, आ, एक route तो ये हो सकता है कि मैं ओ से ए चले जाऊं, ए से सी चले जाऊं, फिर सी से जब एक्स आऊँगा तो मुझे सी एक्स नहीं पता। अच्छा, दूसरा route मेरा ये वाला भी हो सकता है कि मैं पहले ओ से बी चले आऊँ, अब मुझे बी सी भी नहीं पता, तो अब मुझे कोई और चीज़ करनी पड़ेगी। अब मैंने देखा कि उसने मुझे गिवन दिया है O X is equal to M times O C. O C मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ, ओ सी मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ क्योंकि ओ से सी जाने के लिए, अ, मैं ये वाला route ले सकता हूँ, I can go from O to A और फिर मैं ए से सी जा सकता हूँ। तो मैंने क्या किया, पहले ओ सी फाइंड कर लिया। ओ सी के लिए मैंने क्या route लिया, ओ ए लिया, ठीक है। तो ओ से पहले मैं ए गया और फिर मैं ए से सी गया, तो ओ से ए जो है वो positive ए हो गया, ए, और फिर ए से सी भी जो है वो जो है वो positive के बी है, तो ओ सी की वैल्यू आ गई ए प्लस के बी। ठीक है, अब मैंने यही वैल्यू उठाई ओ सी की जगह पे यहाँ पुट कर दी, तो मेरा जो ओ एक्स है वो in terms of M K A and B आ गया। ठीक है, O X is equals to M times O C था ना, ओ सी की जगह पे अब मैंने ओ सी की वैल्यू डाल दी, ओ सी की वैल्यू आ रही है ए प्लस के बी, तो मैंने जो है वो यहाँ जो है ओ सी का route भी लिख दिया। ओ सी के लिए क्या करेंगे, पहले ओ से ए जाएंगे और फिर ए से सी जाएंगे, तो ओ से ए जो है वो positive ए है और ए से सी जो है वो के बी है, तो मेरे पास जो ओ एक्स की वैल्यू आ गई in terms of M A K और बी, वो आ गई M और ब्रैकेट में ए प्लस के बी आ गई, तो ये मेरे पास ओ एक्स की वैल्यू आ गई। ये फर्स्ट पार्ट था जिसमें उसने बोला था कि ओ एक्स निकाल लो। अब देखो ओ एक्स निकालने के लिए मैं जो है ना वो, अ, ये वाला route नहीं ले सकता, ओ ए, ए सी और एक्स सी, क्योंकि इसमें मुझे नोन नहीं पता, ये अननोन है। तो जब अननोन है तो मेरा route कंप्लीट नहीं होगा, तो मैं जो है वो फाइंड आउट नहीं कर सकता। तो इसीलिए मैंने एक दूसरा तरीका देखा, मैंने कहा यार मैं काम करता हूँ, उसने मुझे गिवन दिया है O X equals to M times O C, O C मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ क्योंकि ओ सी के लिए मेरे पास रिक्वायर्ड डाटा है सारा। तो पहले मैंने ओ सी फाइंड कर लिया और ओ सी की जगह पे ओ सी की वैल्यूज डाल दी, तो मेरे पास जो है वो ओ एक्स आ गया in terms of M K A and B. तो this is the answer of the first part. अच्छा, स-, ये सेकंड पार्ट में मुझसे कह रहा है कि B to X, if you want to go from B to X, B से एक्स के लिए वो मुझे दे रहा है three upon five of A minus one upon two of B. ठीक है, ये उसने मुझे जो है वो बी से एक्स दिया हुआ है, मतलब बी से एक्स उसने मुझे जो है ना एक आंसर दिया हुआ है कि if you want to go from B to X तो ये आंसर आएगा, अ, ये वाला route आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब चूँकि म-, मेरे पास एक और route भी है, उस, अब in order to go from B to X मैं ये काम कर सकता हूँ कि पहले मैं बी से डी चले जाऊँ, और सॉरी, पहले मैं बी से ओ चले जाऊँ और फिर मैं ओ से एक्स आ जाऊँ, ये भी तो route हो सकता है ना। तो मेरे पास ये दोनों चीज़ें वे-, जो है वो हैं, अवेलेबल हैं। तो मैं एक काम ये करता हूँ कि मैं अपना route बनाता हूँ एक, उसकी एक अपनी सिंप्लीफाइड इक्वेशन बनाता हूँ, फिर उसको ना इससे कंपेयर कर लूँगा तो मेरे पास के की वैल्यू आ जाएगी। बेसिकली के की वैल्यू जो है वो कंपेयर करने से ही आ जाती है, आपको पता है। तो अब उसने मुझे एक route दिया हुआ है बी, अ, से एक्स जाने के लिए three upon five of A minus one upon two of B. अब म-, मैंने एक अपना route बना लिया। In order to go from B to X मैं पहले क्या कर रहा हूँ, बी से ओ जा रहा हूँ और फिर मैं ओ से एक्स जा रहा हूँ। तो मैंने देखो यहाँ route लिखा है बी टू एक्स जाने के लिए मैं पहले बी से ओ जाऊँगा और फिर मैं ओ से एक्स जाऊँगा। अब बी एक्स की जगह पे मैंने बी एक्स की वैल्यू डाल दी three upon five of A minus half of B जो कि क्वेश्चन में गिवन थी, is equals to B, to A. अब बी से ओ जाने के लिए मैं जो है वो अगेंस्ट द direction जा रहा हूँ, मैं इस direction में मूव कर रहा हूँ बी टू ओ, तो ये बी नहीं होगा, फिर ये negative बी हो जाएगा, तो ये negative बी हो गया, प्लस का साइन एज इट इज। और ओ से लेके एक्स तो मैंने अभी फाइंड आउट किया है, ओ से एक्स तो फर्स्ट पार्ट में फाइंड आउट किया है, एम हो गया ब्रैकेट में ए प्लस के बी, तो ये मैंने एम और ब्रैकेट में ए प्लस के बी कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, ए के कोफिशिएंट अलग कर लूँगा, अ, जो ए वाली टर्म है उसको अलग कर लूँगा और जो बी वाली टर्म है उसको एक साथ कर लूँगा। तो अब जब मैं माइनस बी लिखूंगा, एम को मल्टीप्लाई कराना पड़ेगा ए से, तो this will be M A, और फिर जब एम जो है वो, अ, ये मेरा के बी से मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा, एम के बी। अब मेरे पास जो है वो ए की एक ही टर्म है, बी की दो terms है, तो मैं क्या करूँगा, एम को मैंने पहले लिख दिया और इन दोनों में से मैंने बी को कॉमन ले लिया। जब मैंने बी को कॉमन लिया ना, देखो ये, ये इधर मैंने एक स्टेप मिस किया, मैं आकर के दिखाता हूँ। मैंने क्या किया, एम को, अ, जो है वो स्टार्ट में लिख दिया, ये एम ए हो गया, और फिर है माइनस बी, तो मैंने पहले काम किया, ये वाली positive टर्म लिखी। ये positive टर्म क्या थी, this term was M के बी, ठीक है। ये एक बी की टर्म आ गई मेरे पास, और फिर मेरे पास एक और एक बी की टर्म है, वो क्या है, negative बी, तो मैंने वो एंड में लिख दी। अब मैंने क्या किया, एम ए की तो चूंकि एक ही टर्म थी ना, तो मैंने इधर तो मैं कुछ नहीं कर सकता था, तो ये मैंने एज इट इज लिख दिया। यहाँ से मैंने जो है ना वो बी कॉमन ले लिया। जब मैं बी कॉमन लूंगा तो मेरे पास क्या हो जाएगा, एम के माइनस वन आ जाएगा। देखो ये मैंने डायरेक्ट काम किया हुआ था, ये मैंने एक स्टेप जो है वो मिस किया हुआ था, अ, ये मैंने कॉमन ले लिया डायरेक्ट, ठीक है। इसको थोड़ा सा सही कर देते हैं ये। तो दैट वाज द स्टेप जो कि मैंने जो है मैंने सोचा कि ये तो है कंफ्यूजन क्रिएट करेगा, इसलिए मैंने इसको यहाँ सॉल्व कर दिया। अब ये एम ए हो गया प्लस बी और ब्रैकेट में एम के माइनस वन, देखो ये स्टेप आ गया अब इधर, सही है। अब now I have, uh, the coefficients, यहाँ भी एक, एक, इधर भी एक ए की टर्म है, इधर भी एक ए की टर्म है, इधर भी एक बी की टर्म है, इधर भी एक बी की टर्म है, तो मैं जो है वो कंपेयरिंग कोफिशिएंट्स कर लेता हूँ। जब मैं ए की टर्म को कंपेयर करूंगा ना तो यहाँ है three upon five of A और यहाँ है एम ए, तो इसका मतलब है कि मेरे पास जो एम की वैल्यू आ जाएगी that will be equals to three upon five. M की वैल्यू उसने फाइंड आउट तो नहीं बोली थी करने के लिए, लेकिन मुझे उसकी जरूरत पड़ेगी आगे, सही है। जब मैंने ए की टर्म को कंपेयर किया ना तो यहाँ ए की टर्म है three upon five of A, मैं इसको इधर कर देता हूँ, यहाँ है ए की term three upon five of A और जो दूसरी साइड है वहाँ है एम ऑफ ए, तो ये ए से ए समझो कैंसिल हो जाएगा। जब मैं इन दोनों को इक्वल करूंगा तो ये और ये जो है कैंसिल आउट हो गया, तो एम की वैल्यू मेरे पास आ गई थ्री पॉइंट फाइव। अब मैंने ए के कोफिशिएंट कंपेयर कर लिया, अब मैं बी के करूंगा। कोफिशिएंट भी कंपेयर कर सकते हैं या पूरी पूरी टर्म को कंपेयर कर लो। अब मैं बी के कोफिशिएंट को कंपेयर कर रहा हूँ, सही है। तो बी का कोफिशिएंट क्या है, माइनस हाफ, और यहाँ पूरा बी का कोफिशिएंट क्या है, एम के माइनस वन। तो अब मैंने क्या करना है, माइनस हाफ को एम के माइनस वन के साथ जो है वो कंपेयर करना है। इधर जो है वो बी का कोफिशिएंट है माइनस हाफ, सही है, और इधर जो है वो बी का कोफिशिएंट है एम के माइनस वन। तो मैंने क्या किया, minus half is equals to M K minus one, comparing coefficients. अब ये माइनस वन था, उधर जाके प्लस वन हो जाएगा, तो माइनस हाफ प्लस वन, जब आप एलसीएम लोगे तो ये हाफ हो जाएगा, equals to, now I have the value of M, M की वैल्यू अब मेरे पास है, एम की वैल्यू कितनी है, थ्री अपॉन फाइव, तो ये एम की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव आ गई, के इसके साथ एज इट इज आ गया। चूंकि मुझे के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो अब मुझे के को सब्जेक्ट बनाना है, ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव इधर आ गया, फाइव टाइम्स वन इज फाइव, और ये टू थ्री ज़ा सिक्स के हो गया, तो five is equal to six K हो गया। अब मुझे के की वैल्यू चाहिए, सिक्स मल्टीप्लाई हो रहा तो जाके डिवाइड हो जाएगा, तो के की जो वैल्यू है वो मेरे पास आ जाएगी फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है। यही काम उसने मुझे बोला था, फाइंड द वैल्यू ऑफ के। उसके लिए मैंने कंपेयरिंग कोफिशिएंट्स वाला मेथड यूज़ किया। चूंकि मेरे पास उसने बी एक्स की एक वैल्यू दी हुई थी तो मैंने इस वाली बी एक्स की वैल्यू को यूज़ किया और फिर मैंने एक अपना route जो है वो खुद जो है डिफाइन किया। मैंने कहा in order to go from B to X, पहले मैं बी से ओ जाऊंगा, फिर मैं ओ से एक्स जाऊंगा, और मैंने एक दूसरा जो है वो, अ, एक्सप्रेशन जो है वो बनाया बी एक्स का, और फिर दोनों को इक्वेट कर दिया, कंपेयर कर लिया कोफिशिएंट्स के, और जब कंपेयरिंग कोफिशिएंट्स किए तो मेरे पास जो के की वैल्यू आ गई that is equals to five upon six.